Hello everyone! Welcome back to my class. हमारा 1st chapter का ये वाला exercise, 1st वाला exercise, 2nd वाला exercise complete हो गया है, ठीक है? फिर ये वाला भी complete हो गया है, यलो कलर करना है सारे मैंगोज में. 4th वाला हमने, मैंने cut करवाया है, ठीक है? 5th वाला भी मैंने cut करवाया है, 6th वाली में हमको complete करना है, वेकस पर से, नंबर लिखना है figure और वर्ड में फिर यह वाला भी complete करना है फिर इसके बाग यह right number in words under place value matching ascending order descending order and this tick करना है heaviest mango पे और यह वाला यहां तक हमने complete करें अभी हम यह वाला question करेंगे यह वाला question है make and draw the weight of 7000 gram और 7 kg in different 5 ways using the weights given below you can use the weight more than one time ठीक है हमको यह weights use करके क्या करना है 7000 gram या तो 7 kg weight बनाना है ठीक है तो यह अलग अलग है यह 250 है यह 2 kg है यह 5 kg है यह 1 kg है यह 1 kg है यह 250 ग्राम है यह 500 ग्राम यह use करके हमको 7 kg weight बनाना है तो देखो मैंने first में कराया है 5 kg प्लस 1 प्लस 1 मतलब total 7 kg हो गया इसमें देखो 5 प्लस 2 7 kg हो गया इसमें 2 प्लस 1 3 4 यह दोनों को मिला के 5 7 और यह 250 250 मिला के 1 kg यानिकी 7 kg हो गया total ठीक है इसी तरह 4 में देखो इसमें 5 kg 6 kg इन दोनों को मिला के 7 kg हो गया इसमें देखो 5 kg इन दोनों को मिला के 7 kg और इन चारों को मिला के 7 kg हो गया अभी देखो next exercise है कुशन no.16 देली मेंगो पर उनका खर्च होता है फिश्ट ए वाला कुशन देखो how much money does he spend in one week तो वन वीक में कितना spend करते हैं तो क्रॉस multiply करेंगे कि वन डे में वन डे में 240 करते हैं तो वन वीक यह नहीं कि 7 डे में कितना होगा तो 240 को 7 से multiply करेंगे तो आएगा 1680 ठीक है फिर है वन सरी कुशन भी है how much money does he spend in one month consider 30 days in one month अगर वन डे में वो लोग 240 रुपीच खर्च करते हैं carry के ओपर ठीक है तो 30 days में कितना होगा 240 multiply by 30 तो answer के आएगा 700 sorry 7200 ठीक है तो यह दोन हो गया फिर इसी तरह यह word problem 17 वाला आपको करना है फिर यह 18 वाला आपको करना है फिर 19 वाला भी आपको करना है ठीक है फिर 20 वाला cut कर देना है 21 वाला आपको करना है ठीक है यह फिर यहां तक आपको complete करना है ठीक है यहां पर हमारा work complete होता है chapter 1 यह activity है तो यहां पर पुरा complete हो जाता है ठीक है और यह जो है वह आपको homework में करना है टेस्ट वर सेल्फ अपने आप से करना है ठीक है यह बस नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चप्रेश्ट करेंगे ठीक है जिसका नाम है shapes and angles ठीक है तो अब तक के लिए बाई बाई